अगर आप एक Financial Auditors and Accountants हैं और Canada में काम करना या Permanently Migrate होना चाहते हैं, तो यह वीडियो आप ही के लिए हैं। Hello Friends, हमारे चैनल A to Z Immigration Updates पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। हम अपनी वीडियो सीरीज Canada Immigration Pathway for Skilled Migrants में एक और Skilled Profile वीडियो के साथ हाजर हैं। इस वीडियो में हम आपको Canada में Financial Auditors and Accountants के Profile Description, Education अत्वा लाइसेंस की Requirements, Median तथा Retirement Age, Career Scope, विभिन प्रोविंसे में Financial Auditors and Accountants की Current Job Openings और सबसे जरूरी फाक्टर, Average, Maximum तथा Minimum Weekly और Hourly Wage Rate के बारे में बताएंगे। ये सारी information जानने के लिए इस वीडियो को अंतक जरूर देखें। आप हमारे WhatsApp ग्रुप को ज्वाइन करके Immigration से संबंधित सभी latest news अत्वा अन्य जानकारी सबसे पहले प्राप्त कर सकते हैं। और हाँ, अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें। तो आए सबसे पहले आपके प्रोफाइल की डिस्क्रिप्शन देखते हैं। कैनिडा में हर एक उक्क्यूपेशन के लिए एक प्रोपर प्रोफाइल डिस्क्रिप्शन दी गई है। ये डिस्क्रिप्शन उस प्रोफेशन के वर्क एरियाज और विभिन इंडस्ट्रिल सेक्टर्स के लिए जरूरी जॉब रिस्पोंसिबिलिटीज के बारे में अच्छे से बताती है। Financial Auditors और Accountants विभिन क्षेत्रों और Professional Institutions में Financial Recording और Accounting Standards की जाँच करते हैं। इनका कार्यक्षेत्र जर्नल और Ledger Entries, Bank Statements, Inventories, Expenditures और Tax Returns जैसे विभिन Financial Records तक विस्तृत हैं। वे Detailed Reports तयार करके Accounting और Management Practices में सुधार की सिफारिश करते हैं। इनकी जिम्मेदारियों में, Businesses के Field Audits करना, Income Tax Act और Canadian Business Corporations Act के Provisions का पालन सुनिश्चित करना, और Unnear Auditors या Accounting Professionals को सूपरवाईज करना भी शामिल है। Canada में हर Occupation के लिए एक Specific Education Level की जरूरत निर्धारित है। इसके इलावा कुछ Job Sectors में काम करने के लिए Licensing अत्वा अन्य Certifications की भी जरूरत रहती है। तो आईए अब आपके Profile के लिए जरूरी Education Requirements के बारे में देखते हैं। Financial Auditors and Accountants के लिए University Degree के साथ किसी Chartered Accountants के Provincial Institute द्वारा Approved Professional Training Program की भी आवश्यक्ता है। इसके अलावा, दो साल या तीस महीने की On-Job Training और Uniform Evaluation, UFE, को सफलता पुरवक पूरा करने के बाद, Provincial Institute of Chartered Accountants में Membership होना चाहिए। Auditors के लिए भी Similar Education और Training की आवश्यक्ता है और कुछ केसिस में Institute of Internal Auditors द्वारा Recognition की भी जरूरत हो सकती है। Public Accounting Practice के लिए, Provincial या Territorial Governing Body द्वारा Licensing आमतोर पर आवश्यक्ता है। Canada में काम करने की न्यूनतम आयू 16 वर्ष निर्धारित है, परंतु हर प्रोफेशन के लिए एक तैशारीरिक तथा मानसिक स्ट्रेंग्ट चाहिए होती है। इसके अलावा ज्यादातर सेक्टर्स में काम करने के लिए कुछ स्पेसिफिक एक्सपिरियंस भी मांगा जाता है। इन सब जरूरतों को मद्दे निजर रखते हुए, Department of Statistics Canada आपके प्रोफाइल की Median Work Age और Retirement Age तै करता है। अगर बात करें Financial Auditors and Accountants की, तो Financial Auditors and Accountants के प्रोफाइल पर काम करने वाले Professionals की औसतन आयू 44 वर्ष है और Financial Auditors and Accountants के लिए सामान्य Retirement की आयू 63 वर्ष है। किसी भी नए कंट्री में मूव होने से पहले, आप वहाँ पर उपलब्ध रोजगार के अवसरों के बारे में जानना चाहेंगे। तो अब हम Canada में आपके प्रोफाइल पर काम कर रहे, Professionals की कुल संख्या देखेंगे और इसके इलावा आपके प्रोफाइल के लिए उपलब्ध करन्ट जॉब ओपनिंग्स का अनालिसिस भी करेंगे। Canada में Financial Auditors and Accountants के प्रोफाइल पर काम करने वाले Professionals की कुल संख्या 194, 400 है। अगर हम Financial Auditors and Accountants के प्रोवन्स वाइस काउंट की बात करें तो Quebec, Ontario, British Columbia सबसे ज्यादा Financial Auditors and Accountants वाले राज्य हैं। Canada में फिलहाल उपलब्ध जॉब ओपनिंग्स की कुल संख्या 330 है। इन ओपनिंग्स को देखने तथा अपलाई करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। किसी एक प्रोफाइल के लिए, कैनेडा के अलग-अलग प्रोविन्स में प्रोफेशनल्स की मांग कम या ज्यादा हो सकती है। प्रोफेशनल्स की यह डिमांड उस प्रोविन्स में मौजूद एम्प्लॉइमेंट की ओपरचुनिटीज और संबंदित इंडस्ट्री सेक्टर्स के आकार पर निर्भर करती है। तो अब हम आपके प्रोफाइल में जॉब ओपनिंग्स की संख्या के आधार पर प्रोविन्सिस की लिस्ट देखेंगे। Jobbank.gc.ca द्वारा उपलब्त कराए गए। हालिया आंकडों के अनुसार इस वीडियो की Publishing Date तक Financial Auditors and Accountants के प्रोफाइल पर 171 जॉब ओपनिंग्स की साथ कोईबेक लिस्ट में सबसे ऊपर है। कि नुनिवर्ट सिर्फ एक Job Opening के साथ इस लिस्ट में सबसे आखरी पाइदान पर है। आपके प्रोफाइल से जुड़ी लेटिस्ट जॉब ओपनिंग्स और उन्हें अपलाई करने का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप इन में से किसी भी जॉब के लिए अपलाई करना चाहते हैं तो वीडियो में दिये गए लिंक को अभी क्लिक करें। अब हम सबसे इंपोर्टन जॉब फैक्टर की बात करेंगे जो कि आपकी सैलरी या आउली वेज रेट से संबंधित हैं। जॉब आंक, जीसी, सीए के द्वारा हाल ही में दिये गए आंकडों के अनुसार, हमने कैनेडा में आपकी प्रोफाइल के लिए मिनिमम, मैक्सिमम और मीडियन वेज रेट का अनालिसिस किया है। तो आएए देखें की, ये आंकडे आपके प्रोफाइल के बारे में क्या बताते हैं। कैनिडा में financial auditors and accountants हर घंटे और सतन 35 Canadian dollars कमाते हैं। इस विडियो की recording तक आपके profile के लिए Canada में maximum wage rate 58 Canadian dollars है और minimum wage rate 20 Canadian dollars है। Financial auditors and accountants के profile के लिए Northwest Territories सबसे ज्यादा wage rate के साथ चार्ट में सबसे उपर है जबकि Prince Edward Island सबसे कम wage rate देने वाला province है। इसके इलावा अगर आप Canada की सभी provinces की एक detailed wage wise ranking देखना चाहते हैं या फिर अपनी फेवरिट प्रोविंस में आपके profile के लिए उपलब्ध job opportunities के बारे में जानना चाहते हैं तो description में दिये गए लिंक को ज़रूर क्लिक करें। Immigration Pathways Canada में migrate होने के लिए कई visa options तथा immigration pathways उपलब्ध हैं। इन options के जरिए, skill professionals सीधे permanent residency, work visa या study visa प्राप्त करके Canada में settle हो सकते हैं। अगर आप भी अपने profile से संबंधित visa options को explore करना चाहते हैं, तो इस वीडियो की description में दिये link पर अभी क्लिक करें। और हमारे experts के साथ एक consultancy session बुक करें। हम अपने global clients के लिए हर प्रकार की immigration services के साथ एक one-stop online immigration platform देते हैं। आप हमारे experts की team द्वारा online consultancy sessions, assessment application filing, employer search, LMIA filing, work visa filing, तथा PR filing जैसे विभिन विशियों पर किसी भी तरह की assistance ले सकते हैं। इसके अलावा, अगर आप एक Canadian style resume बनाना चाहते हैं, या फिर अपने लिए Canada में settle होने की best possible options को explore करना चाहते हैं, तो आप हमारे experienced migration advisor के साथ एक expert consultation session बुक कर सकते हैं। हमारे experts आपकी profile तथा आपके मोजुदा circumstances का detailed analysis करके आपको best advice देंगे। तो अपने profile पर गंभीरता से चर्चा करने के लिए description में दिये गए link पर जाकर, अभी ही expert session जरूर बुक करें। इसके इलावा, अगर आप एक Canadian employer हैं, तो आप अपने business के लिए best manpower को hire करने और उनके LMIA application या work visa की filing करने के लिए भी हमारी team से संपर्क कर सकते हैं। हमें उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से बहुत सी काम की जानकारी मिली होगी। Immigration से संबंधित, ताजा जानकारी सबसे पहले पाने के लिए हमारे YouTube चैनल को subscribe और like जरूर करें। और हाँ, bell icon को दबाना न भूले। Facebook और Instagram पर follow करने के लिए description में दिये link पर click करें। इस वीडियो को अन तक देखने के लिए धन्यवाद और हम जल्द ही एक और informative वीडियो के साथ आपको फिर मिलेंगे।